Manoj dey बोल रहा था ना मैं, सुधर जा सुधर जा, नहीं तेरी औकात तुझे याद दिला दूंगा। अब तुझे strike देता हूं तब तुझे समझ में आएगा साले, strike दूंगा ना जब तेरा वीडियो डिलीट होगा तब तुझे पता चलेगा। एक मिनट, ये, ये, ये लो, हो गया, strike गई, अब समझ में आएगा। हो गया Manoj dey तुम्हारा काम, खेल खत्म हो गया, आ गई strike, हो गया डिलीट वीडियो। क्या सोच रहे थे, क्या सोच रहे थे? ऐसे बदतमीजी करते रहोगे और कोई भी तुम्हारी तरफ ध्यान नहीं देगा। यहां क्या लिखा है, Manoj dey को strike मैंने दी। कभी भी ये आपको नहीं बोलेगा कि आप इनको strike कहां से आ गई। दोस्तों इसको strike मैंने दी है, मैंने, मैंने दिलवाई है इसको strike. जिस तरीके से ये पब्लिक के साथ में धोखाधड़ी कर रहा है ना, मैंने 5 दिन पहले से मुहिम चलाई थी ताकि मैं Manoj dey का काला सच आप सभी के सामने लाऊं। किस तरीके से Manoj dey आप लोगों को बेवकूफ बना रहा है, आप लोग के जीवन के साथ खेल रहा है। जो भी Manoj dey को देखते हैं, या तो वो गांव से हैं या तो वो गरीब फैमिली से हैं, वो यूट्यूब पर यूट्यूबर बनने आते हैं। लेकिन Manoj dey भैया क्या करते हैं कि यहां पर ऐसी ऐसी एप्लीकेशन का प्रमोशन करते हैं जिन एप्लीकेशन से सिर्फ एक गरीब बच्चे का पैसा गायब हो जाएगा, यानी उसका पैसा छीन लिया जाएगा। यानी कि ये भाई साहब अर्निंग एप्लीकेशन का प्रमोशन करते हैं। बात समझ रहे हैं? जो इनका वीडियो डिलीट हुआ है उसमें भी इन्होंने ऑनलाइन अर्निंग एप्लीकेशन का प्रमोशन किया था। बात समझ रहे हैं? हल्के में मत ले लीजिएगा, ये हाल है इनके। ये क्या कर रहे हैं, हमारे देश की जनता को बर्बाद कर रहे हैं, पूरी तरीके से बर्बाद कर रहे हैं। और ये चीज मैं 5 दिन पहले से मुहिम चलाया हूं कि Manoj dey का नंगा नाच मैं चालू कराऊंगा, और मैंने Manoj dey का काला सच आप सभी के सामने लाया, और अभी तो लाना बाकी है। मैंने आपको बोला था कि मैं 17 सबूतों के साथ आप सभी के सामने आऊंगा। एक सबूत मैंने दे दिया कि किस तरीके से Manoj dey, जो कि धनबाद का ब्रांड एम्बेसडर है, वो खुले रोड पे छोटे-छोटे बच्चे जो स्कूल जाते हैं उनके सामने सिगरेट पी करके हमारे माहौल को गंदा कर रहा है। ऐसे लोगों को क्या धनबाद जैसे शहर का ब्रांड एम्बेसडर होना चाहिए या नहीं, ये आप लोग कमेंट करके बताइएगा। मैंने बहुत सहन कर लिया, आप सभी को नहीं पता तो मैं बता दूं, जिस दिन से मैंने Manoj dey के लिए मुहिम चलाई है उस दिन से मेरा जो मोबाइल नंबर है वो लीक कर दिया किसी ने, पब्लिकली लीक कर दिया। अब मेरे पास में एक एक दिन में 100-100 लोगों की धमकियां आती हैं कि Manoj dey के खिलाफ वीडियो बनाओगे तो तुमको मार देंगे। अबे देशभक्त को मार नहीं पाओगे तुम, एक shivarth raaz shukla मारोगे ना या 100 shivarth raaz shukla खड़े हो जाएंगे। हल्के में ले लिया है क्या? और जो भी सोच रहे हैं ना कि shivarth raaz shukla हल्के में है, तो सामने मिल करके बात कर लेना। पीठ पीछे मैसेज में कुछ भी लिखने से कुछ नहीं, कुछ नहीं होता। औकात है ना तो सामने आकर के कुछ भी बोलना, तब देखेंगे कितने बड़े मठाधीश हो।
पीठ पीछे कोई किसी को भी कुछ कह देता है। मैंने कोई गलत मुहिम नहीं चलाई थी और चलाया हूं, पूरे सत्रह सबूत दूंगा आपको। Manoj day का वीडियो क्यों डिलीट हुआ? क्योंकि Manoj dey ने ऑनलाइन अर्निंग एप्लीकेशन का प्रमोशन किया। सोचिए, यूट्यूब ने उसको डिलीट किया, यूट्यूब ने strike दी, क्योंकि यूट्यूब की गाइडलाइन के खिलाफ था वो वीडियो। आप सोच सकते हैं, जब वो यूट्यूब की गाइडलाइन के खिलाफ था, इसका मतलब वो किसी भी कीमत पर आपके लिए फायदेमंद वीडियो नहीं था। और यही चीज मैं चिल्ला चिल्ला के बोल रहा हूं कि Manoj dey सुधर जाओ, इस तरीके की एप्लीकेशन का प्रमोशन करना बंद कर दो, क्योंकि Manoj dey तुमको गांव घर से बच्चे देखते हैं, तुमसे कुछ सीखते हैं, लेकिन तुम उनको क्या सिखाते हो? जुआ खेलना सिखाते हो। क्या सिखाते हो? जुआ खेलना, जुआ खेलना सिखाते हो, पहली चीज। दूसरी चीज, उनको नशा करना सिखाते हो, क्योंकि तुम खुद बिल्कुल रोड में, मैंने वीडियो बनाया है, आप लोग देख लीजिएगा चैनल पे, खुले रोड पे सिगरेट पीते हैं भाई साहब, फूकते हैं, ऐसे फूकते हैं, पूरा प्रोफेशनल चैन स्मोकर है ये। बहुत सारे लोगों ने उस वीडियो पे कमेंट किया था, बोला था कि भैया उसकी पर्सनल लाइफ है। अबे पर्सनल लाइफ है ना, तो घर पे अंदर चुपचाप किसी कमरे में घुस के करे, खुले आसमान में, खुले माहौल में जाके ना करे। रोड पे वहां से बच्चे गुजरते हैं पढ़ने वाले। ये एक इन्फ्लुएंसर है, इसको देख करके लोग इन्फ्लुएंस होते हैं। जब इसको लोग सिगरेट पीते हुए देखेंगे तो लोग सोचेंगे कि जब Manoj dey ये काम कर रहा है तो हम भी करेंगे। पर्सनल लाइफ आपकी तब तक है जब तक आप पर्सनल अपने घर पे हो। जब आप पब्लिक में आ जाते हो तो आप पर्सनल नहीं रह जाते। मेरे को सिगरेट पीने से कोई दिक्कत नहीं Manoj dey के, अरे तू एक नहीं सौ पी, मुझे क्या दिक्कत है, रोड पे मत पी, लोग तुझे देख करके इन्फ्लुएंस होंगे, इसलिए वहां से उस गली से बच्चे ग-, निकलते हैं, लड़कियां निकलती हैं, तुझे देख के क्या सीखेंगी बता, क्या सीखेंगी? हैं? ऑनलाइन अर्निंग एप्लीकेशन से बच्चों को जुआ खिलाता है, उनका पैसा बर्बाद करता है, ऐसा गुरु है तू? ऐसे गुरुओं की जरूरत नहीं है। और इसीलिए तुझे strike मिली, तुझे भगवान ने strike दे दी। समझ रहे हैं ना, जिस तरीके से तू गरीबों का पैसा खा रहा है ना, उस तरीके से भगवान तुझे दे रहा है। अभी तो एक strike आई है, तुम करते तो रहो इस तरह की बदतमीजी। इतने दोस्तों ये इतने निर्लज्ज हैं कि एक वीडियो बना करके लोगों को बोल नहीं सकते कि मैंने गलती कर दी, मुझे इस तरह के एप्लीकेशन का प्रमोशन नहीं करना चाहिए। इनको तो दोस्तों एक बात बताइए, ये लोग जब प्रमोशन करते हैं किसी भी ऑनलाइन अर्निंग एप्लीकेशन का तो दो लाख पांच लाख रुपए ले लेते हैं, लेकिन वहीं पर जो भी इस गेम को खेलता है, बहुत सारे दोस्तों ऐसे लोग होते हैं, बहुत से लोग ये बात बोलेंगे कि भैया आज की डेट में सबको पता है कि इस तरीके की गेमिंग एप्लीकेशन में पैसा नहीं लगाना चाहिए। अरे भैया बहुत लोग हैं यार इस देश में जो फंसते हैं इस तरीके के जंजाल में, और फंसाता कौन है? ये Manoj dey जैसे चंद यूट्यूबर।
और इनके चंद चमचे इस तरीके की जगहों पर फंसाते हैं। तो Manoj day strike तो तुमको मिलनी ही मिलनी थी, बात समझ रहे हो ना, strike तो मिलनी, आज नहीं तो कल मिलनी थी। लेकिन ये दोस्तों इतने हरामखोर टाइप के इंसान हैं कि ये मानेंगे नहीं कभी। ब्लॉग चैनल पे वीडियो डाला है, कुछ हो गया है चैनल पर, इसलिए उसमें अबे मानने में क्या दिक्कत है यार, अबे गलती करते हो मानो, चैनल पे strike आई उसमें कौन सी बहुत बड़ी चीज है, गलती करोगे तो आएगी ही। लेकिन नहीं भैया, भगवान जो इनको बनना है। पांच दिन से मेरा जो गला बैठा है ना, गला बैठ गया, मैं बोल नहीं पा रहा हूं, पता है क्यों दोस्तों? क्योंकि पांच दिन से मैं इतना परेशान हूं Manoj day के चक्कर में, कुछ कहने को नहीं। इसके चंद चमचे मुझे फोन करके धमकियां देते हैं, वो भूल चुके हैं कि देशभक्त shivarth raaz shukla किसी की धमकी से डरने वाला नहीं है, चाहे एक नहीं हजार धमकियां आ जाए। अबे धम जो मरने के लिए खड़ा है उसे किस चीज का डर यार, हम तो मरने के लिए खड़े हैं। जो भी उसके चमचे हैं या किसी के भी चमचे हैं, क्योंकि जो चमचे हैं ना वो बहुत उछलते हैं, चमचे ज्यादा उछलते हैं, बड़ा कमेंट करते हैं भैया, हमारे बाप तक पहुंच जाते हैं, समझ रहे हैं, हमारे बाप तक पहुंच जाते हैं चमचे जो हैं। हाँ, तो जो चमचे हैं ना उनको तो मैं सख्त वार्निंग दे रहा हूं कि अगर औकात है ना तो सामने आके बात करो, तब देखोगे कि तुम्हारे में कितनी दम है। मैसेज भेज करके बाप तक पहुंचना कोई भी पहुंच सकता है, औकात है तो सामने आकर के बात करो, सामने कोई नहीं आएगा। तो ये हाल है इनके। ये है भैया ब्रांड एम्बेसडर, ये है इंडिया के सबसे बड़े यूट्यूबर, किस तरीके का काम आपको सिखा रहे हैं। कल एक वीडियो आएगी जिसमें मैं इनका एक काला सच और खोलूंगा, बिल, बिल्कुल प्रूफ के साथ में। वो वीडियो आज आनी थी लेकिन आज किसी कारण से नहीं आ पाई, क्योंकि सबूत मेरे सामने पूरी तरीके से नहीं आ पाए थे। बट आज मेरे पास में अभी तक में पूरे सबूत आ चुके हैं उसके, और कल वो वीडियो आएगा और कल मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से Manoj dey ने अब तक का सबसे बड़ा फ्रॉड किया है अपने सब्सक्राइबर के साथ। बिलीव कर लीजिए, वीडियो जरूर देखिएगा ताकि आपको पता चले कि इस तरीके के बड़े-बड़े यूट्यूबर किस तरीके से आपके साथ फ्रॉड करते हैं, डायरेक्टली फ्रॉड करते हैं। मिलता हूं अगली वीडियो में, उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए। कल मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।